Hello दोस्तों, स्वागत है आपका Atal Hindi Knowledge पर। अक्सर आपने अपने आसपास पेड़ पौधों को तो देखा ही होगा। पेड़ पौधे हमें और सभी जीव जंतुओं को ऑक्सीजन गैस देते हैं, जिससे हम सभी जिंदा रहते हैं। दोस्तों, आपने देखा होगा जैसे ही बसंत आता है पेड़ों की पत्तियां हरी हो जाती है और दोस्तों जैसे ही सर्दियों का मौसम आता है, यानी दोस्तों जैसे ही पतझड़ शुरू होता है तो पेड़ों से पत्तियां अपने आप झड़ने लग जाती है। इसे दोस्तों हम मौसमी चक्कर भी बोल सकते हैं, जिसमें कि पेड़ों के नई पत्तियां आती है और पुरानी पत्तियां झड़ जाती हैं। पर क्या दोस्तों आपने कभी ये जानने की कोशिश की है पेड़ों से पत्तियां क्यों झड़ती है और पत्तियों का रंग क्यों बदल जाता है? ये जानने से पहले अगर दोस्तों आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को subscribe कर ले, जिससे आपको ऐसी ही नई नई जानकारियां मिलती रहे। दोस्तों, जिस तरह से इंसानों और जीव जंतुओं को जिंदा रहने के लिए ऊर्जा की ज़रूरत पड़ती है, उसी तरह से पेड़ पौधों को भी जिंदा रहने के लिए ऊर्जा और प्रकाश संश्लेषण क्रिया यानी photosynthesis की ज़रूरत पड़ती है। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें, photosynthesis की प्रक्रिया पत्तियों द्वारा ही पूरी होती है। पत्तियां सूर्य के प्रकाश को सोख कर पानी और कार्बन डाइऑक्साइड गैस को शर्करा यानी ग्लूकोज में बदल देती है। दोस्तों, photosynthesis की क्रिया उन पेड़ पौधों में भी होती है जिन पर पत्तियां नहीं होती है, पर यहाँ इन पौधों का तना हरा होता है ताकि ये पौधे photosynthesis की क्रिया को कर सके और जिंदा रह सकें। दोस्तों, photosynthesis की क्रिया chlorophyll के कारण होती है और यही chlorophyll पत्तियों को हरा रंग प्रदान करता है। जैसे ही दोस्तों सर्दियों का मौसम आता है तो पेड़ पौधे भी पतझड़ से मुकाबला करने के लिए खुद को भी तैयार करने में जुट जाते हैं। पेड़ पौधे पत्तियों में होने वाली photosynthesis प्रक्रिया को रोकना शुरू कर देते हैं और अब दोस्तों पत्तियों में जमा chlorophyll छोटे-छोटे अणुओं में बदलने लगता है और ये chlorophyll तने और जड़ों में जाके जमा हो जाता है। दोस्तों, ये प्रक्रिया पौधे को पतझड़ में जिंदा रखने के लिए जरूरी होती है। इसी के साथ दोस्तों पत्तियों में लाल और पीले पिगमेंट भी पाए जाते हैं। दोस्तों, पिगमेंट पत्तियों के रंग का निर्धारण करते हैं, पर दोस्तों वसंत और गर्मी के मौसम में इन लाल और पीले पिगमेंट पर chlorophyll का प्रभाव होता है, जिससे दोस्तों पेड़ों की पत्तियां हमें हरे रंग की दिखाई देती है। लेकिन दोस्तों अक्टूबर नवंबर के महीने में chlorophyll तने और जड़ों की ओर जाने लगता है, जिससे दोस्तों अब लाल और पीले रंग का पिगमेंट पत्तियों में प्रभावी हो जाता है, जिससे पत्तियां अब लाल और पीले रंग की दिखाई देने लगती है। और दोस्तों इस तरह से जब पत्तियों में chlorophyll नहीं होता है तो photosynthesis की क्रिया नहीं होती है और पत्तियां कमजोर पड़ जाती है, जिससे उनका रंग लाल या पीला हो जाता है और अंत में दोस्तों पेड़ से पत्तियां गिरने लगती है, या यूं कहें कि पत्तियां पेड़ से झड़ने लगती है। और दोस्तों जैसे ही वसंत का मौसम आता है तो दिन फिर से बड़े होने लगते हैं और तापमान बढ़ने लगता है, तब तने और जड़ों में जमा हुआ chlorophyll ऊपर की ओर आने लगता है और पेड़ एक बार फिर से हरी पत्तियों से भर जाता है।
दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि पेड़ों से पत्तियों के गिरने का एक और कारण भी माना जाता है। जब कड़ाके की सर्दी पड़ती है तो पानी जम जाता है, जिससे पेड़ों को photosynthesis यानी प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के लिए पानी नहीं मिल पाता है। ऐसे में दोस्तों, पत्तियों की कोई उपयोगिता नहीं रहती है, इसलिए पेड़ अपनी पत्तियों को गिराकर अपनी एनर्जी बचाते हैं। तो दोस्तों, अब आप ये तो समझ गए होंगे कि पेड़ पौधे अपनी पत्तियां पतझड़ के समय क्यों गिराते हैं और पेड़ों की पत्तियों का रंग क्यों बदल जाता है। अगर दोस्तों आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और ऐसी ही नई नई जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें।